हेलो प्यारे बच्चों, आज हम समझेंगे नाम बताने वाले शब्दों को दैट मीन्स नेमिंग वर्ड्स तो बच्चों, आइए सबसे पहले जानते हैं नाम क्या होता है। व्हाट इज़ नेमिंग वर्ड्स तो आइए इस वीडियो के माध्यम से हम नाम को समझते हैं। बच्चों, हमारे आसपास मौजूद हर एक चीज़ का नाम है, जैसे कि व्यक्ति का नाम नेम ऑफ़ अ पर्सन किसी स्थान का नाम नेम ऑफ़ अ प्लेस जानवर का नाम नेम ऑफ़ एन एनिमल वस्तु का नाम नेम ऑफ़ अ थिंग ये सब किसी न किसी नाम से जाने जाते हैं। और बच्चों, इसी नाम को हम संज्ञा कहते हैं, नाउन। जैसे मम्मी, पापा, किताब, गाय, बिल्ली, पार्क, स्कूल, पुस्तक, ये सब नाम है, इसे हम संज्ञा कहते हैं। तो आइए बच्चों, अब हम चित्र के माध्यम से संज्ञा को समझते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे व्यक्ति का नाम नेम ऑफ़ अ पर्सन लड़का बॉय ये पर्सन है। गर्ल लड़की, ये भी संज्ञा है। पापा फादर ये भी संज्ञा है। मम्मी, माँ mother doctor this is also noun nurse ये भी संज्ञा है। तो बच्चों, इस तरह हम नाम से नाउन को समझते हैं। अब जानवर का नाम नेम ऑफ़ एन एनिमल जैसे बिल्ली कैट ये संज्ञा है। डॉग कुत्ता, ये भी संज्ञा है। एलिफेंट हाथी, गाय, काउ, ये भी संज्ञा है। मंकी, बंदर, ये भी संज्ञा है। नाउ वस्तु का नाम नेम ऑफ़ अ थिंग जैसे बॉल, गेंद, ये संज्ञा है। टेबल, ये भी संज्ञा है। बैग बैग भी वस्तु है जो कि संज्ञा है। पेंसिल, ये भी संज्ञा है।
बॉटल, ये भी एक वस्तु है, इसलिए संज्ञा है। अब स्थान का नाम, नेम ऑफ़ अ प्लेस, जगह, जैसे होम, घर, जगह है। स्कूल, जहाँ हम पढ़ने जाते हैं, ये भी नाउन है। हॉस्पिटल, ये भी संज्ञा है। पार्क, पार्क भी नाम है एक जगह का, तो संज्ञा है। Market, market is also a place. बच्चों, इस तरह किसी भी वस्तु, व्यक्ति, जानवर के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। Thank you.